जागृति उद्यम केंद्र एक ऐसी संस्था है जो छोटे गांव शहरों में, जिसका नाम हम लोगों ने मध्य भारत कहा है, उसमें उद्यमिता का प्रकाश ला रही है। लेकिन मध्य भारत में उद्यमिता लाना ये बड़ी बात है। तो सात हज़ार लोगों को हमने तैयार किया है पिछले चौदह साल में। भारत विश्व का सबसे गणतंत्र है, उसमें अगर हमारी आकांक्षाएं बड़ी नहीं होंगी तो हम लोग दबके रह जाएंगे। तो हमारी आकांक्षा बड़ी थी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The News15 और मैं हूं अंजलि राठौर। आज हमारे साथ चर्चा के लिए मौजूद हैं शशांक मणि जी। सबसे पहले मैं शशांक मणि जी के बारे में आप सभी को बताना चाहती हूं कि जागृति उद्यम केंद्र के पूर्वांचल संस्थापक हैं और समाज सेवा में सबसे आगे हैं। साथ ही साथ उद्यमिता के विकास में, भारत में किस तरीके से विकास हो रहा है उस पर ज़मीनी स्तर पर काम कर रहे हैं। आज सर से चर्चा का दौर बनाते हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है The News Fifteen.
बहुत बहुत धन्यवाद अंजलि जी।
सर, सबसे पहला सवाल यही कि जागृति उद्यम केंद्र ये क्या है और साथ ही साथ जागृति यात्रा क्या है?
जागृति उद्यम केंद्र एक ऐसी संस्था है जो छोटे गांव शहरों में, जिसका नाम हम लोगों ने मध्य भारत कहा है, उसमें उद्यमिता का प्रकाश ला रही है। और उसकी शुरुआत जागृति यात्रा से हुई। तो पहले मैं जागृति यात्रा का परिचय देता हूँ। कई सालों पहले, बल्कि 25 साल पहले मैंने एक यात्रा करी, उसकी किताब लिखी गई, उसका नाम है bharat ek swarnim yatra। उसके प्रकाशन से चौदह साल पहले उसका इंग्लिश का प्रकाशन हुआ था। उसमें चौदह साल पहले हम लोगों ने जागृति यात्रा का गठन किया, जिसमें हम लोगों ने जागृति यात्रा से करीब 500 लोगों को एक पूरी ट्रेन में पूरे देश का भ्रमण करवाया और उद्यमिता से कैसे देश का निर्माण हो उसके बारे में चर्चा हुई। यह सिलसिला करीब चौदह साल तक चला और उसके बाद हम लोगों ने करीब चार साल पहले ये सोचा कि हम लोग छोटे गांव शहरों में जहां पर यह यात्रा जाती है उसके लिए कुछ ऐसी संस्था बनाएं जहां पर वहां के स्थानीय लोगों को रोज़गार और स्वरोजगार मिलेगा। इसी से जागृति उद्यम केंद्र पूर्वांचल का की विजन आई और उसकी संस्थापना हो गई है। पहला चरण बन रहा है, कई लोगों को उसमें लाभ मिल रहा है, औरों को मिलेगा।
सर, भारत में उद्यमिता के विकास में किस तरीके से आप जमीनी स्तर पर जुड़े हुए हैं और उस पर काम कर रहे हैं?
पहली बात तो यह है कि उद्यमी भारत तो पूरे देश में और विदेश में प्रचलित है, लेकिन मध्य भारत में उद्यमिता लाना ये बड़ी बात है। मध्य भारत की कल्पना मैंने करीब चौदह साल पहले करी कि मध्य भारत ऐसे द्वितीय और तृतीय श्रेणी का भारत है जो कि शायद अंग्रेज़ी उतनी अच्छी नहीं बोलता है, लेकिन हिंदी में सामर्थ्य रखता है, तमिल में, मलयालम में, महाराष्ट्रियन में। और इस भारत को आगे ले जाने के लिए उद्यमिता का बहुत बड़ा योगदान है। और ये देखिए, भारत बहुत गरीब नहीं रहा। कई लोग काफ़ी गरीब हैं जो कि मेरे हिसाब से तीस करोड़ लोग हैं, लेकिन अस्सी करोड़ का यह भारत बहुत गरीब भी नहीं है, बहुत अमीर भी नहीं है, इसमें बहुत उद्यमिता की शक्ति है। तो इसको आगे ले जाने के लिए मैंने बहुत काम किया है। तो मैं ये नहीं कहूँगा कि यूनिकॉर्न में बहुत काम किया है, लेकिन जो ग्रामीण स्तर पे या छोटे गांव शहरों में उद्यमिता है उसके लिए हम लोग बहुत काम कर रहे हैं। और ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि अधिकांश भारत में अगर उद्यमिता नहीं आएगी तो भारत आगे नहीं बढ़ेगा, रोज़गार नहीं आएगा।
सर, आप देवरिया से हैं और पूर्वांचल से बिलोंग करते हैं, तो किस तरीके से आपके अंदर फिर से ये प्रेरणा आई है कि आप दोबारा देवरिया लौटकर इस चीज़ को लेकर आ रहे हैं और जो वहाँ का युवा है उनके अंदर उद्यमिता के आ, सोच को उजागर कर?
पहली बात तो मैं देवरिया छोड़ा नहीं, क्योंकि हर साल चौदह साल से हम लोग यात्रा देवरिया में ले जाते हैं। पाँच सौ हमारे जो नवयुवक नवयुवतियाँ हैं उसमें चालीस प्रतिशत महिलाएँ रहती हैं। उसी गांव में विश्राम करते हैं जहां हम ये केंद्र बना रहे हैं। और एक बड़ी अच्छी दिलचस्प बात बताऊं कि जब हमारी ट्रेन मदुराई में जाती है तो वहाँ पर हम लोग एक मार्बल पे सबके नाम नक्काश देते हैं और वही मार्बल के नाम हमारे देवरिया गांव, जो कि सबसे उत्तरी छोर है हमारी यात्रा का, उसमें भी रहता है। तो पूरे देश का भ्रमण करके जब लोग वहाँ आते हैं तो उनके नाम वहाँ रहते हैं, क्योंकि ट्रेन में ले आते हैं। तो आई बात वहाँ पर इस केंद्र को बनाने की, ये असल में ये प्रश्न आपका ये है, तो उस प्रश्न का ये मैं जवाब दूंगा कि देखिए, उत्तर और जो पूरब है उसमें उद्यमिता उतनी गहन मात्रा में नहीं है। अगर आप गुजरात में जाएंगे, कर्नाटक में जाएंगे तो हो सकता है उद्यमी मिले। और इसके लिए हमें बहुत महत्वपूर्ण है कि वहाँ पर जो ग्रामीण परिवेश है या वहाँ पर जो आ, मेरे हिसाब से जो ग्रामीण में फार्मिंग जो कम्युनिटी है उसको हम लोग कैसे लेके आगे बढ़ें ताकि वहाँ पर उद्यमिता आए। तो इसी प्रेरणा से हम लोग ने चाहा कि वहाँ पर हम एक उद्यम केंद्र बनाएं। हाँ, ये बात सही है कि वहाँ का एक बहुत विशाल का बरगद का पेड़ है जो मुझे बहुत प्रेरणा देता है। उसके नीचे मैं फला बला, मेरे पिताजी आर्मी में थे, लेकिन जब भी उनको अवकाश मिलता था दो महीने का तो हम लोग वहीं रहते थे। अब उसी के बगल में छः एकड़ के ज़मीन ली गई है, वहाँ पर पहला उसका चरण लगभग बन गया है, उसका उद्घाटन हम लोग जनवरी तक कर देंगे। इसी पचहत्तरवीं वर्षगांठ में उसका उद्घाटन भी करना चाहते हैं। तो सही बात है, एक तरह से गोलाकार है ज़िंदगी। मैं वापस गया हूँ उसी गाँव से जहाँ पर मेरा बचपन रहा, लेकिन हम लोग जाते रहे हैं पिछले चौदह साल से।
सर, सबसे बड़ी बात कि आपके अंदर ऐसी सोच कैसे आई कि जो ग्रामीण वर्ग का परिवेश में जो ज्ञान है उसको आधुनिक रूप से उजागर किया जाए, और अभी तक कितने लोगों को इससे फ़ायदा मिला?
देखिए, इसकी सोच तो ऐसी उत्पन्न हुई कि चूँकि मैं आर्मी अफसर का लड़का था, हालांकि मैं आई I T N हूँ, लेकिन मेरी जो पढ़ाई है वो केंद्रीय विद्यालय में भी हुई। तो वहाँ मैंने एक ऐसे भारत को देखा जो उसमें प्रतिभाएं अनेक हैं, लेकिन उसमें जिसे कहते हैं उनको अवसर नहीं मिलते हैं। तो सोच यही थी कि हम लोग ऐसे क्षेत्र में जाएं जैसे देवरिया है, कुशीनगर है, वहाँ पर बहुत गरीबी नहीं है, बहुत अमीरी भी नहीं है, और वहाँ के लोगों को प्रोत्साहित करें। और हमने अपना ही गांव चुना जहाँ से मैं आया हूँ। और इसके लिए देखिए, प्रेरणा तो इसलिए मिली क्योंकि आर्मी अफसर का लड़का था, तो पूरे देश में भ्रमण किया, उसके साथ साथ जागृति यात्रा गठन किया, तो उसके बाद वापस आने का मौका मिला। तो जहाँ तक दूसरे पा, पार्ट आपका है, कितने लोग प्रभावित हैं, देखिए अगर आप यात्रा को लें तो सात हज़ार लोगों को हमने तैयार किया है पिछले चौदह साल में। पिछले दो साल डिजिटल यात्रा करी क्योंकि भौतिक यात्रा संभव नहीं थी, लेकिन उसमें बहुत प्रभावित प्रभावशाली यात्रा हुई। तो इस बार हम लोग भौतिक यात्रा भी कर रहे हैं और जो लोग आवेदन देना चाहते हैं उसके मार्ग खुले हुए हैं।
Jagriti Yatra dot com पर अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी महिला पुरुष, और उसमें हिंदी हिंदी और अंग्रेजी दोनों। ये तो सात हज़ार हुए। उसके बाद हम लोग देवरिया में करीब एक सौ उद्यमियों के साथ मिलके करीब दस हज़ार से पंद्रह हज़ार लोगों को हम लोगों ने कुछ न कुछ दिया है। उसमें कुछ उदाहरण भी दे सकता हूँ। एक हिंदी और भोजपुरी का कॉल सेंटर खुला है जिसमें 207 लोग काम कर रहे हैं। मान लीजिए बैतालपुर जैसे छोटे कस्बे में आप बारह हज़ार रुपये की नौकरी आपको मिल जाती है वहीं स्थानीय, तो वो मुंबई और पुणे में करीब तीस हज़ार रुपये की नौकरी से ज़्यादा है, क्योंकि वहाँ पर आपको खाने पीने की सुविधा है, घर में रहने की सुविधा है। और सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आप तीस हज़ार रुपये की नौकरी लेके पुणे में रहते हैं तो वहाँ से आप दो हज़ार रुपये घर भेज पाते हैं। यहाँ पर बारह हज़ार से चौदह हज़ार रुपये आप जो कमाते हैं वो खपत वहीं होगा, तो आर्थिक उन्नति देवरिया कुशीनगर की होगी। तो इस प्रकार की सोच को लेकर हम लोग चले हैं। तो मेरे हिसाब से प्रयास अभी शुरू हुआ है, मेरे हिसाब से अब ट्रेन चल चुकी है और अब तेज़ तीव्रता पकड़ रही है।
सर, सवाल ये उठ रहा है कि आपने इस जागृति यात्रा के माध्यम से केवल ट्रेन यात्रा को ही क्यों चुना?
देखिए, एक ट्रेन बड़ा सार्थक वाहन है। एक ट्रेन में उन्नीस बोगी होती हैं, उसमें 500 लोग रहते हैं, 300 उसमें सहायक भी रहते हैं। उसमें हम लोग बाथरूम पुरुषों की तरफ एक तरफ, शावर रूम एक तरफ महिलाओं के लिए, बीच में दो एसी चेयर कार रहते हैं। तो एक लगभग आपको छोटी सी मिनी सिटी या गांव बस जाता है उसमें पंद्रह दिन के लिए। हम उसी में सोते हैं, उसी में जागते हैं, खाना भी उसी से देते हैं। जहाँ भी हम रोल मॉडल के पास जाते हैं, मान लीजिए मदुराई गए अरविंद आई के पास, तो वहाँ पर बारह बसें लगी रहती हैं, उसमें चढ़ते हैं सुबह सात साढ़े सात बजे, वापस आ जाते हैं पाँच बजे, ट्रेन चल जाती है मदुराई से मान लीजिए चली चेन्नई के लिए, तो रात भर हम लोग सोएंगे उसमें, तो बड़ा सार्थक वो है। दूसरी चीज़ आप भी जानेंगे कि इस ट्रेन से पूरे देश भर का एक बड़ा अच्छा जुड़ाव है। जब आप ट्रेन में चलते हैं तो आपका दिल खुलता है, आप एक दूसरे से बात करते हैं, वो भी बड़ा होता है। और तीसरी चीज़ ये है कि जैसे गांधी जी भी आए थे तो उन्होंने ट्रेन यात्रा करके ही उन्नीस सौ पंद्रह में देश का भ्रमण किया, उसको देखा, उसके बाद उन्होंने अपने अपने बात रखी देश को। तो तीनों हिसाब से, ऐतिहासिक हिसाब से, सामाजिक हिसाब से और सुविधा के हिसाब से भी मेरे हिसाब से ट्रेन सबसे उपयुक्त है।
सर, आपकी इस जागृत यात्रा में आपको कौन-कौन सी मुश्किलों का सामना करना पड़ा?
देखिए, जागृति यात्रा पहले जब मैंने चलाने की कोशिश की चौदह साल पहले, तो लोगों ने बोला अरे इतनी बड़ी यात्रा क्यों कर रहे हैं आप, महाराष्ट्र यात्रा कर लीजिए, उत्तर प्रदेश कर लीजिए। मतलब नहीं चूँकि सबसे बड़ी यात्रा करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। इसका ये तात्पर्य कि देखिए, भारत विश्व का सबसे बड़ा गणतंत्र है, उसमें अगर हमारी आकांक्षाएं बड़ी नहीं होंगी तो हम लोग दबके रह जाएंगे। तो हमारी आकांक्षा बड़ी थी कि हम लोग किस प्रकार से विश्व की सबसे बड़ी रेल यात्रा करें, और वह सार्थक हुई पहली बार। जब सार्थक हुई तो उसमें अच्छे लोग जुड़ गए। हमारे जो सीईओ हैं आशुतोष जी, वो आईआईटी खड़गपुर के हैं, तो वो चौदह साल से उसमें लगे हुए हैं। अगर हमारी आकांक्षाएं कम होती तो आईआईटी जैसा आईआईटीएन को मुझे अट्रैक्ट करना, उनको लाना मुश्किल होता। तो कहने का मतलब ये है कि ट्रेन बहुत सार्थक है और ट्रेन की जो सोच है वो मेरे अंदर बचपन से ही थी। और एक मैंने बहुत पहले एक, एक बड़ी रोचक मूवी देखी थी, उसका नाम था जागृति। उसमें आओ बच्चों तुम्हें दिखाएं झांकी हिंदुस्तान की कहानी भी है। तो शायद वो सबकॉन्शियसली जब मैं बारह साल का था या दस साल का था मैंने देखी थी, तो उसका भी प्रभाव पड़ा, इसीलिए हम लोगों ने उसका नाम जागृति भी रखा।
जी सर, अब बात करते हैं आपकी किताब की, भारत एक स्वर्ण यात्रा, तो ये किसको समर्पित है और क्यों?
देखिए, किताब का नाम है भारत एक swarnim yatra. अभी गरुड़ा प्रकाशन ने प्रकाशित की है। उसका दिल्ली का लॉन्च धर्मेंद्र प्रधान जी ने किया और देवरिया का लॉन्च दो ही दिन पहले आदरणीय पंकज चौधरी जी ने किया। और इसका जो मूल उपदेश ये है कि भारत को एकजुट होकर देखने की जो प्रक्रिया है वो ट्रेन यात्रा के दौरान शुरू की। और यही विचार दीनदयाल जी के हैं कि एकात्म मानववाद की जो उन्होंने बात करी है, जिसमें सबको साथ लेके चलें, हर वर्ग को समाज के, तो इसी तरह मैं प्रेरित हूँ उनके विचारों से। तो मैंने इस किताब को आदरणीय दीनदयाल उपाध्याय जी को समर्पित की है, ताकि एकात्म मानववाद का जो विचार है वो पूरे देश में फैले।
सर, किस तरीके से आपका ये उद्देश्य था जो अब कहाँ तक पहुँच चुका है और भविष्य में इसकी क्या-क्या और योजनाएं आप बना रहे हैं?
देखिए, चौदह साल से हम लोग निरंतर चल रहे हैं। हर साल हम लोग पाँच सौ लोगों को ले चलते हैं, पूरे आठ हज़ार किलोमीटर चलती है यात्रा। तो यह तो बड़ा सफल हो गया है। अगर आज किसी भी आप बड़े इंस्टीट्यूशन में जाएं, चाहे आईआईटी में चाहे आईआईएम में, तो जागृति यात्रा के बारे में लगभग सभी जानते हैं। और भी करना है, बल्कि इस साल मैं चाहता हूं कि और लोग अप्लाई करें, क्योंकि कोविड के बाद ये पहली भौतिक यात्रा हुई है दो साल बाद। आगे चल के हम लोग ये चाह रहे हैं कि जैसे कि शंकराचार्य जी ने चार धामों की स्थापना करी थी, हम चार धाम उद्यमिता के लिए, देश बनाने के लिए स्थापित करें। एक धाम बन रहा है देवरिया में, बरगद की छाया के नीचे। एक धाम कन्याकुमारी बनवाना चाहते हैं, जो कि मेरे लिए बहुत ही प्रेरणादायक जगह है। एक धाम गंजम में, जो कि उड़ीसा में है, और एक धाम हम लोग नागपुर में बनवाना चाहते हैं, जो कि महाराष्ट्र में है। तो उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम में हम लोग एक एक धाम उद्यमिता के बनाना चाहते हैं। और यह पांचों चारों जगह लगभग हमारी यात्रा जाती है। और उसी के साथ साथ एक middle of the diamond institute हम लोग बनवाना चाहते हैं, जो शोध संस्था हो, वो मुंबई में ही रह, लगभग रहेगी, ताकि इस इस क्षेत्र के लिए शोध होए। तो मेरी ये कल्पना है कि अगले अमृतकाल की घोषणा हो चुकी है, अगले दस साल में अगर हम लोग ये चार धाम बना सकें, ये काम मुश्किल है लेकिन संभव भी है, क्योंकि अब हमारी गाड़ी चल चुकी है। तो मेरे हिसाब से ये मेरी प्रेरणा है कि अगले दस साल में हम लोग ये चार धाम और middle of the diamond institute बना के रखें।
सर, इस जागृत यात्रा में जो आपके साथ यात्री होते हैं वो कैसे आपके साथ जुड़ सकते हैं और इस यात्रा में आपके साथ पूरे विश्व की यात्रा कर सकते
बहुत अच्छी बात कही। देखिए, इस यात्रा में आने के लिए बहुत सिंपल है। आप W W W Jagriti Yatra dot J A G R I T I Yatra एक वर्ड डॉट कॉम पे जाइए तो वहाँ पर आप आवेदन दे सकते हैं। अगर आप 20 से 27 के बीच में हैं तो आप आ सकते हैं एज ए यात्री। अगर 27 के ऊपर हैं तो फैसिलिटेटर के तौर पे आ सकते हैं। हम लोग one is to six pairing करते हैं, एक फैसिलिटेटर छः यात्रियों के साथ सोते हैं, तो वो और उम्र के हो सकते हैं, मेरी उम्र के हो सकते हैं, वो 27 से 60 की उम्र के किसी के बीच में हो सकते हैं। लेकिन उनको, चाहे वो फैसिलिटेटर हों चाहे वो यात्री हों, देश बनाने का जज्बा होना चाहिए, उद्यमिता में एक सोच होनी चाहिए। आप प्रकांड उद्यमी न भी हों, अगर आप सोच भी रहे हैं कि भाई मुझे उद्यमिता करनी है, और ख़ासकर अगर मध्य भारत से लोग आएँ तो हमें बड़ा अच्छा लगता है, क्योंकि उनकी ऊर्जा होती है और उनमें एक देश बनाने की जज्बा होता है और मेरे हिसाब से उनमें एक उत्सुकता होती है कि देश में कुछ करा जाए। हम कुछ अंश हम लोग के तो बाहर से भी आते हैं, हम लोग 40 लोग इंटरनेशनल आते हैं, पूरे देश विदेश के लोग आते हैं, कुछ लोग बड़े शहरों से भी आते हैं, कुछ लोग बहुत गरीब तबके के भी आते हैं, लेकिन मुख्यतः हम लोग मध्य भारत के लोग चाहते हैं इसमें। आप आइए, आवेदन करिए, यदि आपका आवेदन सक्सेसफुल होता है तो आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी।
जी सर, क्या लगता है कि उद्यमिता में भारत विश्व गुरु बन पाएगा?
बहुत अच्छी बात कही आपने कि जो विश्व गुरु की बात हो रही है उसमें जो दीनदयाल जी के उपदेश थे कि इंटेग्रल ह्यूमनिज्म, उन्होंने न तो सोशलिज्म कहा, न कैपिटलिज्म कहा, न कम्युनिज्म कहा, ये सब इज्म से हट के उन्होंने बोला कि हम सबको जुड़ना चाहिए। यही नहीं, अभी आपने पीछे कुछ चिड़िया की चहचहाट सुनी, उन्होंने इंटेग्रल ह्यूमनिज्म ने नेचर को भी साथ लेके चलने के लिए कहा। तो आज बड़ा प्रासंगिक समय है उनके विचारों को आगे ले जाने के लिए। और उद्यमिता में भी अगर हम लोग गाँव, अपने छोटे शहरों गाँव में उद्यमी बनाएंगे तभी जिसे कहते हैं सामूहिक विकास होगा। यही नहीं कि बड़े बड़े लोग अमीर हो रहे हैं, छोटे लोग नहीं हो रहे हैं। छोटे लोग भी अमीर हो सकते हैं उद्यमिता के दौरान। और यही मंत्र अगर हम लोग पूरे विदेश में भी ले जाएं, अफ्रीका में, इंडोनेशिया में, साउथ ईस्ट एशिया में, लैटिन अमेरिका में, ऐसी जगह जहाँ पर कॉलोनियलिज्म से बहुत प्रहार पड़ा है, हमारे यहाँ तो 200 साल था औरों के यहाँ भी ऐसा रहा है, नाइजीरिया में जैसा रहा है, तो वहाँ पर यही भावना पूरे विश्व को जागृत कर सकती है।
तो इसमें राज्य सरकार और केंद्र सरकार किस तरीके से आपका सहयोग दे?
देखिए, हम लोग सरकार का सहयोग इसलिए चाहते हैं कि उनका आशीर्वाद चाहिए। हम लोगों ने आर्थिक रूप से बहुत सहयोग नहीं लिया है। हमारे जो रेल मंत्री हैं, मंत्रालय है, उससे हमें कुछ रियायत मिलती है जो कि स्टूडेंट्स आते हैं उनके लिए। और अभी हाल ही में अटल इनोवेशन मिशन से भी हम लोग को एक अटल इनोवेशन कम्युनिटी का एक वो मिला है, तो हम लोग वो रहता है। लेकिन पैसे से ज़्यादा सरकार की का आशीर्वाद चाहिए हमें कि सरकार समर्थन दे। दो ही दिन पहले मैं देवरिया के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से बात कर रहा था, तो उनका बड़ा सहयोग मिल रहा है इस केंद्र को बनाने के लिए। उस प्रकार का सहयोग मिले सहायता सरकार से, और ऊर्जा आए समाज की, और बाज़ार की भी मार्केट कनेक्ट आए, तो ये तीनों चीज़ों को मिलेगा तभी जाके सर्वमुखी विकास हो पाएगा।
देखा आप सभी ने, ये थे हमारे साथ शशांक मणि जी। ऐसी और किसी चर्चा के साथ आप सभी के सामने मैं अंजलि राठौर आती रहूँगी और बने रहेगा The News15 के साथ। शुक्रिया।